हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपका Mentor अर्जुन दुआ। आपका मेरे चैनल NCERT math guru पर स्वागत है। आज हम करेंगे class ninth NCERT math का फर्स्ट Chapter. फर्स्ट Chapter में 1.5 Exercise. इसमें सबसे पहले हम पढ़ेंगे ऑपरेशंस ऑन रियल नंबर्स, यानी कि हम क्या करेंगे, रियल नंबर्स में हम चेंज करेंगे। चेंज हमें किस तरह करना है, यहाँ पर मल्टीप्लाई, डिवाइड, प्लस और माइनस करके हमें यहाँ पे चेंज करना है। तो देखिए सबसे पहले एग्जाम्पल 12 है हमारे पास। Check whether seven root five, seven upon root five, root two plus twenty one, pi minus two are irrational number और नॉट। तो यहाँ पे हमें चेक करना है कि ये जो नंबर्स हैं हमारे पास, चेक करना है कि हमें ये इरेशनल हैं या फिर नहीं। तो देखिए सबसे पहले रूट फाइव की वैल्यू हमारे पास है यहाँ पर टू पॉइंट टू थ्री सिक्स। इसी तरह से रूट टू की वैल्यू है हमारे पास one point four one four two, pi की वैल्यू है हमारे पास three point one four one five. तो हमें जो है इन वैल्यूज़ को ध्यान रखना है, इनका जो है हमें सब में भी यूज़ करना होगा, तो आप इन वैल्यूज़ को नोट डाउन कर लें पहले। तो देखिए अब यहाँ पे हम इसकी मल्टीप्लाई करेंगे, seven upon root seven into root five की जब हमने मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास वैल्यू कितनी आ जाएगी, फिफ्टीन पॉइंट सिक्स फाइव टू। इसी तरह से सेवन अपॉन रूट फाइव की वैल्यू निकालेंगे तो हम किस तरह से आएगी, सबसे पहले क्या करेंगे, हम रूट फाइव को जो है रेशनलाइज करेंगे, यानी कि रूट फाइव को हम नॉमिनेटर और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास देखिए इस तरह से वैल्यू आ जाएगी, सेवन इंटू में रूट फाइव अपॉन में root five into root five. तो हम रूट फाइव की रूट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या वैल्यू आ जाएगी, देखिए यहाँ पर रूट फाइव का होल स्क्वायर हो जाएगा। फिर हम स्क्वायर को ओपन करेंगे तो हमारे पास क्या वैल्यू आ जाएगी, फाइव। तो देखिए अभी हमने सेवन इंटू रूट फाइव की वैल्यू निकाली थी तो वो क्या थी हमारे पास, फिफ्टीन पॉइंट सिक्स फाइव टू। फिर हम क्या करेंगे, इस वैल्यू को जो भी हमने निकाली है ये वाली, इसको हम डिवाइड कर देंगे फाइव से, तो हमारे पास वैल्यू कितनी आ जाएगी, three point one three zero four. तो अगला है इसी में हमारे पास रूट टू प्लस ट्वेंटी वन, जिसमें हम प्लस करेंगे जब रूट टू की वैल्यू देखिए अभी मैंने आपको बताई थी one point four one four two है, इसमें हम ट्वेंटी वन जो है ऐड कर देंगे तो हमारे पास कितनी वैल्यू आ जाएगी, twenty two point four one four two. इसी तरह से pi minus two, pi minus two की क्या वैल्यू हो जाएगी, one point one four one five. तो आप सब में देख रहे होंगे कि ये डेसिमल जो है, डेसिमल एक्सप्रेशन किस फॉर्म में आई हुई है हमारे पास, नॉन टर्मिनेटिंग में आई हुई है, यानी कि इसका जो है एंड पॉइंट अभी नहीं है। तो यहाँ पे जो है हमारे पास, मैंने आपको पहले भी बताया था, अगर एंड पॉइंट ना आए तो यहाँ पे नॉन टर्मिनेटिंग हो जाएगा। अगर नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सप्रेशन हमारे पास आ जाएगा तो वो कौन सा नंबर होगा, इरेशनल नंबर। तो यहाँ पे हमारे पास जितने भी नंबर है वो क्या हो जाएंगे, इरेशनल नंबर। तो इसी तरह से देखिए हमारे पास एग्जाम्पल थर्टीन है यहाँ पर।
Add two root two plus five root three and root two minus three root three. तो देखिए अब हमें इनको क्या करना है, ऐड करना है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो सेम डिजिट्स होंगे, यानी कि जो है सेम वैल्यू डिजिट्स होंगे, हम उनको एक तरफ कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पे हमारे पास रूट टू की वैल्यू जो है सेम है, तो हमने रूट टू को पहले एक ब्रैकेट में कर लिया, यानी कि टू रूट टू प्लस में रूट टू। इसी तरह से यहाँ पे देखिए फाइव रूट थ्री माइनस में हमारे पास क्या आ जाएगा, माइनस का थ्री रूट थ्री। तो यहाँ पे हमने इसको एक तरफ कर लिया। फिर हम देखिए यहाँ से जो है फर्स्ट डिजिट्स में से फर्स्ट वैल्यू जो हमने अभी निकाला है, इनमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, रूट टू कॉमन ले लेंगे, तो हमारे पास वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू प्लस वन यानी कि थ्री रूट टू। इसी तरह से देखिए अगर हम इसमें से जो है रूट थ्री कॉमन ले लेंगे तो हमारे पास कितनी वैल्यू आ जाएगी, five minus three, five minus three कितना हो जाएगा टू, तो हमारे पास वैल्यू कितनी आ जाएगी देखिए दोनों में three root two plus two root three. तो इस तरह से जो है हमें ऐड करना होगा। इसी तरह से देखिए मल्टीप्लाई भी है हमारे पास, एग्जाम्पल फोर्टी नाइन में देखिए multiply six root five by two root five. तो हमें क्या करना है, इनकी वैल्यूज़ को मल्टीप्लाई करना है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो है बिना रूट वाली वैल्यू को हम पहले मल्टीप्लाई कर लेंगे, यानी कि सिक्स इंटू टू कितना हो जाएगा ट्वेल्व। फिर हम रूट वाली वैल्यू को करेंगे multiply, root five into root five कितना हो जाएगा, रूट फाइव का स्क्वायर। तो रूट फाइव का स्क्वायर क्या होगा हमारे पास फाइव, तो ट्वेल्व इंटू फाइव कितना हो जाएगा सिक्सटी। इसी तरह से हमें क्या करना है, एग्जाम्पल फिफ्टीन करना है, डिवाइड करना है। अब इसमें देखिए हमें eight root fifteen by two root three, तो अब हमें क्या करना है, root eight, eight root fifteen को डिवाइड करना है किससे, टू रूट थ्री से। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे यहाँ पर रूट फिफ्टीन जो है इसको हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसको ब्रेक कर लेंगे। किस तरह देखिए रूट फिफ्टीन को हम लिख सकते हैं थ्री इंटू फाइव। फिर हम देखिए जो है वो हमारे पास ए इंटू बी बन जाएगा। जैसे कि हमारे पास ये प्रॉपर्टी होती है, अगर हमारे पास रूट के अंदर ए इंटू बी बन जाए तो हम उसको लिख सकते हैं root A into root B, यानी कि जो है रूट की वैल्यू को दोनों की अलग अलग लिख सकते हैं। तो हमें इस तरह करना है। तो देखिए एट इंटू में रूट थ्री इंटू में रूट फाइव, तो अब देखिए यहाँ से हम टू से एट को काट देंगे यानी कि डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास वैल्यू कितनी आ जाएगी फोर। इसी तरह से रूट थ्री से रूट थ्री कट जाएगा तो कितना आ जाएगा हमारे पास वन, तो फोर इंटू वन फोर हो जाएगा और four into four into root five कितना हो जाएगा हमारे पास फोर रूट फाइव। तो इस तरह देखिए अब हमारे पास जो है प्रॉपर्टीज़ में आपको और दिखा देता हूँ कि हमारे पास कितनी तरह की प्रॉपर्टीज़ हैं यहाँ पर। तो देखिए सबसे पहले प्रॉपर्टी है हमारे पास रूट ए इंटू बी, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया था रूट फिफ्टीन वाला, इसी तरह से हमारे पास है रूट थ्री इंटू फाइव है यहाँ पर। फिर हम इसको लिख सकते हैं root three into root five. तो यहाँ पे हमारे पास रूट ए बी की फॉर्म में है, तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। इसी तरह से देखिए हमारे पास रूट ए अपॉन बी है, उसको हम लिख सकते हैं root A upon root B, यानी कि जो है रूट देखिए सब दोनों के ऊपर एक था तो हम इसको अलग अलग लिख सकते हैं। जैसे कि अभी हमने मल्टीप्लाई में किया था, इसी तरह हम यहाँ पे डिवाइड में भी कर सकते हैं।
तो इसी देखिए इसी तरह हमारे पास थर्ड प्रॉपर्टी है इसमें root A plus root B into में root A minus root B, तो हमारे पास वैल्यू कितनी आ जाएगी, ए माइनस बी। तो देखिए आप यहाँ पे दो आइडेंटिटी लगा सकते हैं। पहली आइडेंटिटी हमारे पास A plus B A minus B की, तो इस तरह से हम इसका क्या करेंगे, A plus B A minus B क्या होगा, A square minus B square. तो हमारे पास ए क्या है यहाँ पर रूट ए और बी है हमारे पास रूट बी, तो उसको सॉल्व कर लेंगे तो हमारे पास ए माइनस बी आ जाएगा। इसको हम दूसरे तरह से भी कर सकते हैं। तो देखिए दूसरा तरीका कैसे है इसका, हम सबसे पहले क्या करेंगे, रूट ए की मल्टीप्लाई कर देंगे इन दोनों डिजिट से, यानी कि root A minus root B से। फिर हम क्या करेंगे, रूट बी की मल्टीप्लाई कर देंगे root A plus root A minus root B से, तो हमारे पास जो है ये ही वैल्यू आ जाएगी, यानी कि ए माइनस बी। तो इसी तरह देखिए नेक्स्ट हमारे पास है इसमें A plus root B A minus root B. इसको भी हम इसी तरीके से, जैसे कि अभी हमने थर्ड प्रॉपर्टी पढ़ी है, इसको भी हम दो तरीके से कर सकते हैं, A mi A plus B A minus B. तो A plus B A minus B क्या होगा, A square minus B square. A square तो हमारे पास देखिए ए है यहाँ पर, तो ए स्क्वायर हो जाएगा। इस तरह से बी हमारे पास क्या है, रूट बी, तो रूट बी का स्क्वायर करेंगे तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी बी की। तो देखिए यहाँ पे हमारे पास इसमें फिफ्थ है property, root A plus root B into में root C plus root D. तो इसको देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, जैसे कि अभी मैंने आपको इसमें दूसरा तरीका बताया था थर्ड प्रॉपर्टी में, हमें वो तरीका लगाना है, यानी कि रूट ए की मल्टीप्लाई करनी है root C plus root D से। इसी तरह से फिर हम क्या करेंगे, रूट बी की मल्टीप्लाई कर देंगे root C plus root D से। तो हमारे पास देखिए वैल्यू कितनी क्या आ जाएंगी, रूट ए सी। जब हमने रूट ए रूट सी को मल्टीप्लाई किया था तो हमारे पास रूट ए सी आ जाएगा। इसी तरह से जब हम रूट ए को रूट डी से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास रूट ए डी आ जाएगा। इसी तरह से हमारे पास रूट बी सी प्लस में रूट बी डी आ जाएगा। इसी तरह देखिए हमारे पास इसमें सिक्स प्रॉपर्टी भी है, root A plus root B का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे हम होल स्क्वायर की आइडेंटिटी ओपन कर देंगे, यानी कि ए, ए प्लस बी का होल स्क्वायर ओपन कर देंगे तो हमारे पास क्या वैल्यू आ जाएंगी, ए प्लस टू इंटू में रूट ए बी प्लस में बी। तो इन आइडेंटिटीज़ का यूज़ करते हुए हमें जो है आगे इनका यूज़ करना है। जैसे कि सिक्सटीन एग्जाम्पल में देखिए हमें इसका यूज़ करना पड़ेगा और इसके बाद हमें सम में भी यूज़ करना है। सबसे पहले है हमारे पास सिंप्लीफाई द फॉलोइंग एक्सप्रेशंस। सबसे पहला पॉइंट है हमारे पास five plus root seven into में टू प्लस रूट फाइव। तो यहाँ पे हम जो है मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, रूट फाइव की किससे मल्टीप्लाई करेंगे, टू प्लस रूट फाइव से। तो हमने फाइव की पहले टू से मल्टीप्लाई करें तो कितना आ जाएगा टेन। इसी तरह से फाइव की रूट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा फाइव रूट फाइव। फिर हम क्या करेंगे, सेवन रूट सेवन की मल्टीप्लाई करेंगे टू प्लस रूट फाइव से। तो हमने रूट सेवन की टू से मल्टीप्लाई करी तो हम क्या लिखेंगे इसको टू रूट सेवन। इस तरह से रूट सेवन की रूट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो हम क्या लिखेंगे इसको रूट थर्टी फाइव। तो इसी में देखिए हमारे पास नेक्स्ट पॉइंट है, सेकंड पार्ट है इसका, Five plus root five, five minus root five. तो देखिए इसको हम किस तरह से सॉल्व करेंगे। सबसे पहले देखिए यहाँ पर हमारे पास जो है आइडेंटिटी बन जाएगी A plus B A minus B की। तो यहाँ पे सीधा ही हम आइडेंटिटी का यूज़ करेंगे, A square minus B square. यहाँ पे ए क्या है हमारे पास रूट, ए क्या है हमारे पास फाइव और बी क्या है हमारे पास रूट फाइव। तो यहाँ पे हमने दोनों के को दोनों का स्क्वायर कर दिया तो फाइव का स्क्वायर कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, रूट फाइव का स्क्वायर क्या होगा फाइव। तो ट्वेंटी फाइव में से फाइव गए, माइनस हुआ तो ट्वेंटी आ जाएगा। इसी तरह से देखिए हमारे पास थर्ड है इसमें root three plus root seven का होल स्क्वायर। यहाँ पे हम क्या करेंगे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर ओपन करेंगे तो यहाँ पे रूट थ्री का होल स्क्वायर, रूट थ्री का स्क्वायर प्लस टू इंटू में रूट थ्री इंटू में रूट सेवन प्लस में रूट सेवन का स्क्वायर। तो रूट थ्री का स्क्वायर कितना होगा थ्री। हम क्या करेंगे रूट थ्री को रूट सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा रूट ट्वेंटी वन इंटू में टू हमारे पास एज it is आ जाएगा। फिर रूट सेवन का स्क्वायर ओपन करेंगे तो कितना आ जाएगा सेवन। फिर यहाँ पे इसको प्लस कर देंगे seven plus three ten plus में टू इंटू में रूट ट्वेंटी वन। इस तरह से देखिए एग्जाम्पल एग्जाम्पल सिक्सटीन में फोर्थ पॉइंट है हमारे पास root eleven minus root seven into में root eleven plus root seven. तो यहाँ पे A minus B A plus B की आइडेंटिटी लगा देंगे, यानी कि A square minus B square. A क्या है हमारे पास रूट इलेवन, बी क्या है हमारे पास रूट सेवन। तो यहाँ पे दोनों की हमने स्क्वायर कर दिया तो हमारे पास वैल्यू कितनी आ जाएगी फोर आ जाएगा। तो इसी तरह देखिए अब जो है हमें एग्जाम्पल सेवनटीन है हमारे पास, इसमें क्या करना होगा हमें रेशनलाइज करना होगा, rationalise the denominator of one upon root two. देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे रूट टू यानी कि डिनोमिनेटर हमारे पास है, इसका हमने रेशनलाइज करना है, यानी कि रूट टू को हमने नॉमिनेटर और डिनोमिनेटर में दोनों में मल्टीप्लाई करना है। तो रेशनलाइज देखिए हम किस तरह से करेंगे, हमारे पास वन अपॉन रूट टू था, हमने क्या किया रूट टू को नॉमिनेटर और डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर दिया, यानी कि वन इंटू रूट टू कितना हो जाएगा रूट टू। इसी तरह से root two into root two क्या हो जाएगा रूट टू का स्क्वायर हो जाएगा। फिर रूट टू के स्क्वायर को हम ओपन करेंगे तो हमारे पास क्या वैल्यू आ जाएगी टू। तो हमारा रेशनलाइज करने के बाद क्या वैल्यू आ जाएगी देखिए यहाँ पर रूट टू अपॉन टू। तो इसी तरह देखिए हमारे पास जो है एग्जाम्पल एटीन है, तो इसको हम क्या करेंगे, इसमें हम करना है rationalise the denominator of one upon two plus root three. तो अब देखिए हमारे पास जो है यहाँ पे इसको जो है डिनोमिनेटर में टू प्लस रूट थ्री को रेशनलाइज करना है। तो रेशनलाइज करते वक्त हमें क्या करना है, जो हमारे पास यहाँ पे साइन है यानी कि प्लस का साइन है, इसको हम चेंज कर देंगे। तो सबसे पहले चेंज किस तरह करेंगे, प्लस का हम क्या कर देंगे माइनस और माइनस का प्लस कर देंगे। तो यहाँ पे हमारे पास प्लस है तो हम यहाँ पे देखिए रेशनलाइज करते वक्त क्या करेंगे माइनस। तो one upon two plus root three को मल्टीप्लाई करेंगे हम two minus root three upon two minus root three से। तो हमने वन की मल्टीप्लाई करी टू माइनस रूट थ्री से, तो हमारे पास क्या आ जाएगा टू माइनस रूट थ्री। इस तरह से देखिए अब यहाँ पे आइडेंटिटी लग जाएगी नीचे हमारे Two plus root three, two minus root three, यानी कि A plus B A minus B की आइडेंटिटी लगा देंगे, A square minus B square, यानी कि हमारे पास क्या आ जाएगा फोर माइनस थ्री वन। फिर इसका हमारे पास वैल्यू क्या आ जाएगी रेशनलाइज करने के बाद टू माइनस रूट थ्री। इसी तरह से देखिए एग्जाम्पल नाइनटीन है हमारे पास, rationalise the denominator of five upon root three minus root five. तो इसको जो हम रेशनलाइज करेंगे तो यहाँ पे देखिए साइन कौन सा है, माइनस का, इसको हम चेंज करेंगे किसमें, प्लस के साइन में। तो देखिए फाइव अपॉन में root three minus root five है हमारे पास, इसको हमने क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है नॉमिनेटर और डिनोमिनेटर में। तो root three plus root five upon में root three plus root five से हमने यहाँ पे देखिए मल्टीप्लाई किया, तो हमारे पास मल्टीप्लाई करने के बाद क्या वैल्यू आ जाएगी, देखिए फाइव इंटू में root three plus root five. इसी तरह से नीचे हम क्या लगाएंगे, आइडेंटिटी लगा देंगे यहाँ पर A minus B A plus B की, A minus B A plus B की क्या होगी, ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। तो थ्री माइनस फाइव कितना हो जाएगा, माइनस का टू। फिर हम क्या करेंगे, माइनस के साइन को ऊपर लिख देंगे, तो हमारे पास क्या वैल्यू आ जाएगी, minus five upon two into में root three plus root five. इस तरह से देखिए एग्जाम्पल ट्वेंटी है इसमें, rationalise the denominator of one upon seven plus three into में रूट टू। तो यहाँ पे भी हमने क्या करना है, रेशनलाइज करना है। तो साइन देखिए यहाँ पर कौन सा है, प्लस का, हम साइन किस में चेंज करेंगे, इसको माइनस में। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, साइन चेंज करने के बाद मल्टीप्लाई करेंगे नॉमिनेटर और डिनोमिनेटर में। तो हमारे पास क्या वैल्यू आ जाएगी, देखिए seven minus three root two, और नीचे हम फिर से आइडेंटिटी लगा देंगे A plus B A minus B की। तो ए हमारे पास यहाँ पे सेवन रहेगा और बी थ्री रूट टू रहेगा। तो यहाँ पे हमने इनकी स्क्वायर की आइडेंटिटी लगा देंगे, तो हमारे पास क्या वैल्यू आ जाएगी, A square minus B square, यानी कि फोर्टी नाइन माइनस एटीन हमारे पास कितना आ जाएगा, थर्टी वन। तो हमारे जो रेशनलाइज करने के बाद क्या वैल्यू आ जाएगी, seven minus three root two upon में थर्टी वन। तो देखिए अब हमने इसके एग्जाम्पल कर लिए हैं, अब हम करेंगे इसमें इसके सम स्टार्ट करेंगे। तो देखिए फर्स्ट सम है हमारे पास इसमें, classify the following numbers as rational और इरेशनल। तो हमें यहाँ पे क्लासीफाई करना है कि ये जो नंबर्स दिए गए हैं हमारे पास रेशनल हैं या फिर इरेशनल। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि रेशनल नंबर कौन से होते हैं और इरेशनल नंबर कौन से होते हैं। ये मैंने आपको 1.3 और 1.4 में भी बताया था। आप अगर आपको नहीं पता तो आप पहले वो देख लें ताकि आपको यहाँ पे पता चल जाए। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास है टू माइनस रूट फाइव। तो टू माइनस रूट फाइव को हम चेक करेंगे। देखिए रूट फाइव की वैल्यू मैंने अभी आपको बताई थी पहले एग्जाम्पल में, हमारे पास क्या थी वैल्यू two point two three six थी। जैसे कि यहाँ पे मैंने आपको बताया वो नॉन टर्मिनेटिंग है, उसमें वैल्यू और भी आगे आएगी, यानी कि इसके डेसिमल में आगे इतनी वैल्यूज और आ सकती हैं। तो हम इसको माइनस कर सकते हैं, टू में से इसको माइनस कर देंगे टू पॉइंट टू थ्री को, हम हमारे पास फिर वैल्यू क्या आ जाएगी, माइनस में zero point two three six zero six seven nine, इस तरह से हमारे पास ये वैल्यू आएगी। तो ये देखिए हमारे पास जो है डेसिमल में कौन सी टर्म आ रही है, नॉन नॉन टर्मिनेटिंग में आ रहा है हमारे पास एक्सप्रेशन ये। तो नॉन टर्मिनेटिंग हमारे पास कौन सा होगा, इरेशनल नंबर ही हमारे पास नॉन टर्मिनेटिंग होगा। मैंने आपको पहले भी बताया था अगर हमारे पास जो है टर्मिनेटिंग आ जाए तो हमारे पास रेशनल हो सकता है, अगर नॉन टर्मिनेटिंग जाए तो हमारे पास रेशनल भी हो सकता है। यानी कि रेशनल में हमारे पास दोनों कंडीशन हो सकती हैं, टर्मिनेटिंग भी आ जा सकता है और नॉन टर्मिनेटिंग भी आ सकता है। लेकिन इरेशनल में हमारे पास क्या रहेगा, हमेशा के लिए नॉन टर्मिनेटिंग ही रहेगा। तो इस बात का ध्यान रखना है। तो ये हमारा कौन सा हो जाएगा, नॉन टर्मिनेटिंग और इरेशनल हो जाएगा। इसी तरह से देखिए हमारे पास इसमें सेकंड सम है three plus root twenty three minus root twenty three. तो देखिए यहाँ पर रूट ट्वेंटी थ्री प्लस में है, यहाँ पर root three root twenty three minus में है। तो यहाँ पे प्लस वाले से माइनस वाला कट जाएगा, यानी कि अपोजिट साइन कट जाएंगे, तो हमारे पास क्या वैल्यू रह जाएगी, थ्री। अब थ्री को देखिए हम क्या लिख सकते हैं, थ्री अपॉन वन लिख सकते हैं। तो थ्री अपॉन वन हमारे पास क्या होगा, पी बाई क्यू की फॉर्म में होगा, जिसकी ये क्या हो जाएगा, रेशनल नंबर हो जाएगा। इस तरह से देखिए हमारे पास इसमें थर्ड सम है टू अपॉन टू इंटू में रूट सेवन अपॉन में सेवन इंटू में रूट सेवन। फिर हम यहाँ पे देखिए क्या करेंगे, रूट सेवन से रूट सेवन कट काट देंगे, यानी कि कट जाएगा तो हमारे पास कितना आ जाएगा, वन। इस तरह से टू इंटू वन क्या हो जाएगा, टू, और सेवन इंटू वन क्या हो जाएगा, सेवन। तो टू अपॉन सेवन किस फॉर्म में हो गया, पी बाई क्यू की फॉर्म में हो गया। तो यानी कि ये भी हमारे पास क्या होगा, रेशनल नंबर ही होगा। इसी तरह से देखिए हमारे पास है वन अपॉन रूट टू। तो वन अपॉन रूट टू के लिए हम क्या करेंगे, इसको सबसे पहले रेशनलाइज करेंगे, जैसे कि अभी हमने एग्जाम्पल में किया था सेवनटीन एग्जाम्पल में। इसी तरह से हम यहाँ पे करेंगे, रूट टू को मल्टीप्लाई कर देंगे नॉमिनेटर और डिनोमिनेटर में, तो हमारे पास क्या वैल्यू आ जाएगी, रूट टू इंटू अपॉन में root two into root two. तो यहाँ पे हम इसको जब मल्टीप्लाई करा तो हमारे पास क्या आ जाएगा, रूट टू का स्क्वायर आ जाएगा। फिर हम रूट टू के स्क्वायर को ओपन करेंगे तो हमारे पास क्या वैल्यू आएगी, टू। तो रूट टू की वैल्यू भी मैंने आपको पहले बताई थी, हमारे पास वैल्यू थी one point four one four two, इस तरह से हमारे पास वैल्यू थी। उसको हम टू से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास क्या वैल्यू आ जाएगी, zero point seven zero four seven zero seven one zero six, इस तरह से हमारे पास वैल्यू आ जाएगी। तो यहाँ पे हमारे पास देखिए ये नॉन टर्मिनेटिंग होगा, यानी कि इसकी वैल्यू इसका जो है हमारे पास नॉन टर्मिनेटिंग हो तो ये क्या होगा, इरेशनल नंबर होगा। तो इसी तरह देखिए जो है हमारे पास इसमें फिफ्थ पार्ट भी है टू पाई। तो टू पाई, पाई की वैल्यू मैंने आपको बताई थी three point one four one five थी, इसको हम टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास क्या वैल्यू आ जाएगी, six point two eight three zero, इस तरह से हमारे पास ये एक्सप्रेशन आ जाएगा। तो ये हमारे पास कौन सा हो जाएगा, ये पे नॉन टर्मिनेटिंग हो जाएगा। नॉन टर्मिनेटिंग होगा तो ये क्या नंबर होगा, इरेशनल नंबर होगा। तो इस तरह से जो हमने इसका फर्स्ट सम कंप्लीट कर लिया। तो देखिए इसमें सेकंड सम है हमारे पास सेकंड क्वेश्चन है simplify each of the following expression. तो हमें इन एक्सप्रेशन को तो सॉल्व करना है। तो देखिए सबसे पहले हमारे पास है यहाँ पर three plus root three into में टू प्लस रूट टू। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले थ्री को मल्टीप्लाई कर देंगे हम two plus root root two से। तो हमारे पास देखिए इस तरह से हम इसको लिखेंगे। इसी तरह से हम क्या करेंगे, रूट थ्री की मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, टू प्लस रूट टू से। तो अब हम इसको इस तरह से लिखेंगे। फिर इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, थ्री इंटू टू कितना हो जाएगा six, three into root two, इस तरह से रूट थ्री इंटू टू, और हमारे पास क्या रह जाएगा फिर root three into root two क्या हो जाएगा रूट सिक्स। इसको हमारे पास जो है इस तरह से इसकी वैल्यू आ जाएगी। इस तरह से देखिए हमारे पास नेक्स्ट पार्ट है इसी में three plus root three into में थ्री माइनस रूट थ्री। तो यहाँ पे हम a minus a plus b a minus b की आइडेंटिटी लगा देंगे, क्या होगी ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। तो ए क्या है हमारे पास थ्री और बी है हमारे पास रूट थ्री। यहाँ पे हमने दोनों का स्क्वायर ओपन कर दिया, थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा नाइन, रूट थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा हमारे पास, रूट थ्री का स्क्वायर हमारे पास हो जाएगा थ्री। तो नाइन में से थ्री जाएंगे तो हमारे पास कितने वैल्यू आ जाएगी सिक्स। तो इस तरह से देखिए हमने ये भी कर लिया। अगला है हमारे पास इसमें third part root five plus root two का होल स्क्वायर। यहाँ पे हम क्या करेंगे, होल स्क्वायर की आइडेंटिटी ओपन कर देंगे तो हमारे पास क्या वैल्यू आ जाएगी, रूट फाइव का स्क्वायर प्लस रूट टू का स्क्वायर प्लस टू इंटू में root a into root b, यानी कि root five into root two. इसकी हम इसके स्क्वायर को ओपन कर देंगे तो हमारे पास क्या वैल्यू आएगी, फाइव प्लस टू इंटू में इंटू में हमारे पास दोनों क्या आ जाएंगे टू इन टू इंटू में रूट फाइव रूट टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा हमारे पास रूट टेन। तो हम इसको प्लस कर देंगे, फाइव प्लस टू कितना हो जाएगा seven, seven plus two into में रूट टेन। तो इस तरह से हमने इसको सॉल्व करना है। इसी तरह देखिए हमारे पास इसमें फोर्थ पार्ट है five root five in minus root two into में root five plus root two. यहाँ पे भी हम a minus b a plus b की आइडेंटिटी लगाएंगे, a square minus b square. A क्या है हमारे पास रूट फाइव, बी क्या है रूट टू। तो यहाँ पे क्या वैल्यू बन जाएगी हमारे पास थ्री। इसको सॉल्व कर लेंगे तो हमारे पास आएगी वैल्यू थ्री। तो इस तरह से जो हमने ये सेकंड सम भी कंप्लीट कर लिया। आज का सेशन आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएँ।